कल इन्होंने किया है, फ्यूल चार्ज जो बढ़ाए हैं फर्स्ट अप्रैल से सैंतालीस पैसा पर यूनिट बढ़ाया, एक्सेप्ट एग्रीकल्चर कंज्यूमर्स के छोड़कर या दो सौ यूनिट से कम जो कंज्यूमर है उनको छोड़कर सब पे ऊपर सैंतालीस पैसा बढ़ा दिया। पहले ही जो है गरीब आदमी, मध्यवर्ती लोग जो आदमी, वही पहले ही बहुत गंभीर हालत में आर्थिक तौर पे उनकी कमर टूटी पड़ी है और जोर से इन्होंने किया है। इसको इनको सोचना चाहिए और इसको विड्रॉ करना चाहिए। दूसरा, जहाँ तक गेहूं का वो है, इसमें समझो सैंतालीस दशमलव पाँच पैसे प्रति यूनिट बढ़ोतरी की इन्होंने, यानी एक परिवार अगर छह सौ यूनिट बिजली खर्च करता है तो उसे तीन सौ रुपये अधिक भुगतान करना पड़ेगा महीने में। ये केवल जो है निजी कंपनियों को फायदा पहुंचेगा और जनता, आम जनता पर बोझ बढ़ेगा। जबकि हमारे कार्यकाल में दो रुपये चौरानवे पैसे का हमारा एग्रीमेंट था अडानी से पच्चीस साल तक का, पच्चीस साल तक उनको दो रुपये चौरानवे पैसे देना था। अब वो तो उन्होंने दी नहीं, बाहर से इन्होंने खरीद करी कितने, दस दस ग्यारह ग्यारह रुपये यूनिट प्रति यूनिट खरीद की है। तो सिर्फ उनको पहुंच लाभ पहुंचता, कंपनियों को, कॉर्पोरेट्स को। और आठ साल से इन्होंने एक भी यूनिट बनाने का काम नहीं किया अपना, जबकि हमारे समय में पावर सरप्लस थी हमारे, क्योंकि हमने पंद्रह सौ मेगावाट के इंदिरा गांधी सुपर पंद्रह सौ मेगावाट झज्जर, और झज्जर में ही बारह सौ तीस तेरह सौ बीस मेगावाट का एक, और यमुनानगर में छह सौ मेगावाट, पानीपत थर्मल प्लांट में ही बढ़ाया हमने, और खेदड़ में भी हमने लगाया। इतने पावर प्लांट हमने लगाए। और एक और पावर प्लांट बन, बनना था, इसमें ऐड होना था यमुनानगर में छह सौ मेगावाट का, जो कि काम शुरू हो गया था, आठ साल तक उसके ऊपर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। फतेहाबाद में जो परमाणु बना उसमें भी हमारा हिस्सा था। तो इस प्रकार से बिजली की देखते हुए, और ये जो क्लेम करते हैं कि चौबीस घंटे बिजली मिलती हमारे को, बिल्कुल आप गांव में जाओ, इनका झूठा क्लेम है ये। हाँ, ये मीटर बदलने में घोटाला, मीटर का कभी बिजली मीटर खरीद में घोटाला होता है, कभी बिजली की रेट बढ़ाकर ये निजी कंपनी को फ़ायदा पहुंचाने का काम करते हैं। जबकि दो हज़ार पाँच में को हमारा बजट जो उसका थोड़ा ही था, उसके बावजूद भी हमने सोलह सौ करोड़ रुपए के बिजली के बिल माफ़ किए थे और ये बिजली का बिल बढ़ा रहे हैं। किसान का जो दस पैसे यूनिट हमने किया था, हमारे टाइम में किया था, हमारे से पहले बहुत ज़्यादा भाव था उसका, राहत देने की बजाय और बोझ में ये कर रहे हैं। इसी प्रकार से जो गेहूं की खरीद की बात है, मैं स्वयं मंडियों में गया था, संभालका, घरौंडा, पानीपत, करनाल, और वहाँ पे बहुत सारे किसान भी मिले मेरे को और व्यापारी भी मिले, आड़ती भी मिले। एक तो जो सरसों की, इससे पहले सरसों की खरीद हुई थी, किसान को पाँच सौ से लेकर हज़ार रुपये कम रेट, एम एस पी की बात करते हैं, उन्होंने कम रेट डिस्ट्रेस सेल में बेचना पड़ा। इन्होंने एम एस पी नहीं दी सरसों में, चौवन सौ पचास एम एस पी है, लेकिन किसान ने कहीं छियालीस सौ, कहीं पैंतालीस सौ, कहीं अड़तालीस सौ, कहीं चौवालीस सौ, इस भाव से वो सरसों वहाँ बेचनी पड़ी। अब बेमौसमी बारिश हुआ, किसान परेशान है। कोई समझो सत्रह लाख एकड़ के करीब जो अब तक जो इनके उसमें आई है, खराब खराबे की रिपोर्ट मिली है, जबकि गिरदावरी अभी दस परसेंट की हुई है कुल। गेहूं की कटाई हो चुकी, कब गिरदावरी होगी, कब नुकसान आका जाएगा।